Welcome to OnlyIAS, स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। Miscellaneous Current Affairs के रिवीजन का ये हमारा पांचवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम जनवरी महीने के Miscellaneous Current Affairs को रिवाइज करेंगे।
आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए है कि हमारे पास इस Prelims 2022 के लिए कुछ कोर्सेज हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहले इसमें एक Prelims क्रैश कोर्स की बात हो रही है जिसका नाम तेजस है। इसमें आपको 250 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर्स, इसमें आपके करंट अफेयर्स और स्टैटिक दोनों इंक्लूडेड हैं, काफ़ी सारे टेस्ट फुल लेंथ और सेक्शनल, और वीकेंड डाउट सेशंस वगैरह सब कुछ हैं इसमें। इसमें आपको फ्री सी सैट के क्लासेस और उनके टेस्ट सीरीज भी मिलती है। बट स्टिल अगर आप केवल टेस्ट सीरीज में ज्वाइन करना चाहते हो, आपको वीडियो लेक्चर्स नहीं चाहिए, आपका रिवीजन ऑलरेडी चल रहा है अच्छा, तो आप उसके लिए लास्ट माई लीप ज्वाइन कर सकते हो। इसमें आपके 19 सेक्शनल टेस्ट हैं, 5 करंट अफेयर्स के टेस्ट हैं, 15 फुल लेंथ टेस्ट हैं, 4 सी सैट के टेस्ट हैं। इसको ज्वाइन करने के लिए आप D P P dot only I S dot in पर ज्वाइन कर सकते हो। एट द सेम टाइम एक सी सैट के लिए प्रोग्राम है जो कि ऐसे स्टूडेंट्स को केटर करता है जिनका सी सैट वीक है। तो सी सैट एक्सपर्ट प्रोग्राम आपके सभी सी सैट के टॉपिक्स को कवर करता है वीडियो लेक्चर्स के फॉर्म में, और छोटे-छोटे हैंडआउट्स भी हर लेक्चर के बाद आपको मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए, और लास्ट में कुछ फुल लेंथ टेस्ट हैं इसमें। इसके अलावा अगर आप 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप हमारे प्रारंभ बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको एक फुल फाउंडेशन बैच के तरीके से सारी रिक्वायरमेंट्स यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से फुलफिल की जाती है। इसमें वीडियो लेक्चर्स भी हैं, स्टडी मटेरियल्स भी हैं, टेस्ट सीरीज भी हैं, मेंटोरशिप भी है, इंटरव्यू गाइडेंस भी है, सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो आप video dot only I S dot in पे विजिट करो। याद रखना कि तेजस प्रोग्राम के लिए भी आपको video dot only I S dot in पर ही विजिट करना है। अगर आपको कोई भी डाउट आता है इन सभी बैचेस से रिलेटेड तो आप हमें सिंपली इस नंबर पर कॉल कर सकते हो या फिर info at the rate only I S dot com पर हमें मेल ड्रॉप भी कर सकते हो। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
ड्राफ्ट नेशनल एयर स्पोर्ट पॉलिसी के बारे में है, काइंड ऑफ पॉलिसी है जिसे अभी हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा रिलीज किया गया है। पब्लिक ओपिनियन मांगा गया है, आप बताइए ये पॉलिसी आपको अच्छी लग रही है अथवा नहीं। ये ड्राफ्ट नेशनल एयर स्पोर्ट जो पॉलिसी है इसके तहत ऐसे जो भी एंटिटीज हैं जो या तो एयर स्पोर्ट के संबंध में सर्विसेज देते हैं या फिर इक्विपमेंट प्रोवाइड करवाते हैं, उन्हें खुद को रजिस्टर करना होगा। अगर नहीं करेंगे तो पेनल्टी लगेगी। कुछ और भी प्रावधान है, जैसे इसमें एक टू टीयर Governance को तैयार किया जाएगा जिसमें नेशनल लेवल पे होगा air sports federation of India. I repeat, national level पे होगा air sports federation of India. इसे अब से मैं ए एस एफ आई कहूंगा और आप समझ जाइएगा कि मैं air sports federation of India की बात कर रहा हूं। इसके अंडर में कई सारे एसोसिएशंस होंगे जो air sports of air sports federation of India के प्रति ही रिस्पॉन्सिबल होंगे। ए एस एफ आई के बारे में बताता हूं। ए एस एफ आई एक ऑटोनॉमस बॉडी होगी, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के तहत काम करेगी। ये इंडिया को फेडरेशन एरोनॉटिक इंटरनेशनल आई पर भी जाकर भी रिप्रेजेंट करेंगे, जो कि स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर्ड है और ग्लोबल लेवल पे जो एयर स्पोर्ट्स है उन्हें कंडक्ट करवाता है। और भी जो ग्लोबल प्लेटफॉर्म्स हैं एयर स्पोर्ट्स के, वहां पर भी इंडिया को रिप्रेजेंट करने का काम जो है वो ए एस एफ आई के पास ही होगा।
फंक्शन ये होगा इनका कि ये प्रॉपर Governance प्रोवाइड करवाएंगे सभी प्रकार के एयर स्पोर्ट्स को, जैसे कि regulation, certification, competition, award, penalty, ये क्या होगी यही डिसाइड करेंगे। सभी प्रकार के एयर स्पोर्ट एसोसिएशन के लिए रूल्स एंड फंक्शंस डिसाइड करने का काम भी ASFI के पास होगा, ताकि जो इक्विपमेंट हैं उनका सेफ्टी स्टैंडर्ड्स बढ़िया हो, अच्छा इंफ्रा हो, पर्सनल की अच्छी ट्रेनिंग हो जो एयर स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व होते हैं, और अगर कोई सही तरीके से काम ना करे तो डिसिप्लिनरी एक्शन लिया जाए। सभी प्रकार की एक्टिविटीज़ को जो एयर स्पोर्ट्स से रिलेटेड है उन्हें कवर किया गया है, like aerobatics, aero modelling, amateur built experimental aircraft, ballooning, drones, gliding, hang gliding, paragliding, micro lightning, paramotoring, sky diving, vintage aircraft सभी इसका हिस्सा बन जाएंगे। कोई भी एंटिटी जो इन सर्विसेज में इन्वॉल्व है उन्हें खुद को रजिस्टर करना होगा, और अगर वो प्रावधानों को फॉलो नहीं करते तो उन्हें मिलेगी पेनल्टी। India का जो एयर स्पेस है उसे तीन हिस्सों में डिवाइड किया जाएगा, रेड, येलो और ग्रीन जोन। रेड जोन में किसी भी प्रकार की एयर एक्टिविटी के पहले सेंट्रल गवर्नमेंट की अनुमति चाहिए होगी। ऑब्वियसली ये ऐसा जोन हो सकता है जहां पर एयरक्राफ्ट्स या फिर जो प्लेन्स हैं वो उड़ते हों। अगर वहां पे कोई एयर स्पोर्ट हो रहा है तो एयर एक्सीडेंट का खतरा हो सकता है कि नहीं हो सकता है, इसीलिए ऐसी एक्टिविटीज को रेगुलेट करने की बात की जा रही है। फर्दर India में कुछ स्पोर्ट्स अट्रैक्शन वाली लोकेशंस हैं, जैसे कि बीर बिलिंग हिमाचल प्रदेश में, गंगटोक सिक्किम में, हदपसर महाराष्ट्र में। अगर मैं इसे गलत प्रोनाउंसिएट कर रहा हूं तो जो भी महाराष्ट्र का हो वो मुझे करेक्ट करे। केरला में वगामोन, इन्हें कंट्रोल जोन बनाएंगे। यहाँ पे ये एक्टिविटीज काफी ज्यादा पॉपुलर हैं, तो वहां पर कोई एक्सीडेंट ना हो, सेफ्टी अच्छी रहे, इसीलिए इन रीजन्स को कंट्रोल किया जाएगा। ठीक है।
हमारा next article institute of mathematics mathematical science के बारे में है। चेन्नई में ये जो इंस्टीट्यूट है इसने 3 जनवरी को अपने 60 साल कंप्लीट कर लिए। इसे 1962 में फाउंड किया गया था अल्लादी रामकृष्ण जी के द्वारा 3 जनवरी को ही। ये साउथ चेन्नई में लोकेटेड है, अड्यार तारामनी एरिया में। ये ऑटोनॉमस नेशनल इंस्टीट्यूट है जहाँ पे फंडामेंटल रिसर्चेस की जाती हैं। किस फील्ड में? थ्योरेटिकल फिजिक्स के, mathematics, theoretical computer science and computational biology, इन सभी फील्ड्स में रिसर्च के लिए इस इंस्टीट्यूट को इस्तेमाल किया जाता है। इसे गवर्न किया जाता है एक बोर्ड के द्वारा और एक एकेडमिक काउंसिल के द्वारा। डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी इसे सपोर्ट करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट भी और तमिलनाडु की सरकार भी इसे असिस्टेंस देते हैं। ये ऑपरेट करता है कबरू सुपर कंप्यूटर के माध्यम से। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान एकेडमी के बारे में है। 2021 में उन्होंने एक रिकॉर्ड अचीव किया। एक साल के भीतर इन्होंने 19,000 फ्लाइंग आवर्स अचीव किए, मतलब 19,000 घंटे जो भी इनके पास प्लेन्स हैं वो हवा में रहे।
इग्रुआ, हम शॉर्ट में इसे पुकारेंगे। ये एक फ्लाइंग ट्रेनिंग स्कूल है। 1986 में बनाया गया था ऑटोनॉमस बॉडी के तहत सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट ऑफ 1860 के अंडर में। इसे एक गवर्निंग काउंसिल एडमिनिस्टर करती है, जिसके एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के सेक्रेटरी। ये अमेठी उत्तर प्रदेश में सिचुएटेड है। जो इग्रुआ है इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि Afghanistan, Royal Nepal Airline, Mauritius, Zambia, Seychelles के जो भी फॉरेन नेशनल्स हैं उन्हें यहाँ पायलट ट्रेनिंग दी गई है। Further Indian Airlines, BSF, coast guard के कैंडिडेट्स जो हो गए, Indian air force, Indian navy, उनके भी जो पर्सनल्स हैं उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है अगर रिक्वायर्ड हो तो। 19,000 घंटे इसने 2021 में अचीव किए, जबकि इनका एवरेज पिछले 5 सालों में महज 15,000 घंटों का रहा है और 2020 में तो उन्होंने महज 11,000 घंटे ही उड़ान भरी थी क्योंकि कोविड की सिचुएशन चल रही थी। 19,000 घंटे इन्होंने अचीव किए डिस्पाइट पेंडेमिक और जो तौकते साइक्लोन आया था उसके बावजूद, तो अच्छी बात है। हमारा next article Sudhir Kumar Saxena committee के बारे में है। अभी हमने देखा कि हमारे honourable prime minister Narendra Modi ji की सिक्योरिटी में एक बहुत ही मैसिव ब्रीच देखने को मिली। जब वो पंजाब के फिरोजपुर की विजिट पे जा रहे थे, उस दौरान एक ब्रिज पे उनके व्हीकल को प्रोटेस्टर्स के द्वारा ब्लॉक कर दिया गया और ये ब्लॉकेड 20 मिनट तक बना रहा, जो कि बहुत बड़ी बात है। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर को वापस एयरपोर्ट लौटना पड़ा। ये सिक्योरिटी ब्रीच क्यों और कैसे हुई, इसी बात को संज्ञान में लेते हुए यूनियन होम मिनिस्ट्री ने अभी 3 मेंबर्स की एक इंक्वायरी कमेटी को गठित कर दिया है। इसे लीड किया जाएगा सुधीर कुमार सक्सेना, सक्सेना जी के द्वारा, जो कि सेक्रेटरी हैं, सिक्योरिटी को हैंडल करने की जिम्मेदारी इनके ऊपर रहती है, जो कैबिनेट सेक्रेटरी भी मतलब कुल मिला के इस पद पे ये हैं। इसके अलावा बलबीर सिंह जो कि ज्वाइंट डायरेक्टर हैं आईबी की, और एस सुरेश जो कि आईजी हैं एसपीजी के, वो भी इसका हिस्सा होंगे। जो सिक्योरिटी अरेंजमेंट में लैप्स हुआ है, इनका काम होगा उसकी जांच पड़ताल करना। हमारा next article inter intra intra state transmission system green energy corridor के बारे में है। Cabinet committee on economic affairs यानी कि सीसीईए ने अप्रूव कर दिया है फेज 2 इस पूरे ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर का। इसका फेज 1 रनिंग है, फेज 2 भी आ गया। इसके जरिए देखिए जो भी रिन्यूएबल सोर्सेज से एनर्जी जनरेट होती है, चाहे वो सोलर से हो या फिर विंड से हो, उसे हम एक ग्रिड या स्टेशन से कनेक्ट कर देते हैं। 2015-16 में इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया गया था ताकि रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी इंडिया की और बेहतर की जा सके। इसके फेज 1 की बात करते हैं। इसका फेज 1 8 ऐसे राज्यों में चल रहा है जहां पर रिन्यूएबल एनर्जी की अच्छी खासी कैपेसिटी है, जैसे कि तमिलनाडु, राजस्थान, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, हिमाचल प्रदेश और मध्य प्रदेश। जो भी खर्चा आता है 40% केंद्र सरकार देती है ग्रांट के फॉर्म में, 20% स्टेट इक्विटी में गैदर, गैदर करता है, कलेक्ट करता है, 40% लोन मिल जाता है के एफ डब्ल्यू बैंक जो जर्मनी से बिलोंग करता है उससे।
फेज टू का जो प्रोजेक्ट है इसे सात स्टेट्स में चलाया जा रहा है, लाइक गुजरात, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटका, केरला, राजस्थान, तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश में। ठीक है, इसमें 33% असिस्टेंस केंद्र सरकार का है। इसके माध्यम से 2030 तक जो हमारा टारगेट है रिन्यूएबल एनर्जी का 450 गीगावाट का, हम उसे अचीव कर पाएंगे, इसमें थोड़ी मदद मिलेगी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ड्रोन टेक्नोलॉजी के यूज के ऊपर है। मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने अभी कुछ गाइडलाइंस जारी की हैं कि अलग-अलग मिनिस्ट्रीज किस पर्पज से ड्रोन का इस्तेमाल कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी ड्रिवन ड्रोन्स का इस्तेमाल दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। बताया गया है कौन सी मिनिस्ट्री किस पर्पज से काम करेगी, आपको बता देता हूं, जानकारी के लिए आप जानते रहिए। जैसे ministry of defence combat operation, communication और काउंटर ड्रोन सॉल्यूशन के तौर पे ड्रोन्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। Home affairs ministry surveillance situation analysis, crime control, VVIP की सिक्योरिटी और डिजास्टर मैनेजमेंट के केस में ड्रोन का इस्तेमाल करेंगे। Ministry of Panchayati Raj land record और प्रॉपर्टी राइट को इंश्योर करने के लिए इसका यूज करेंगे। Ministry of health and family welfare medicine की डिलीवरी, सैंपल का कलेक्शन, इसमें इस चीज का इस्तेमाल कर सकते हैं। Railway ministry disaster management, incident response, maintenance, project monitoring, उसके लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Ministry of petroleum, natural gas and ministry of power, ये रियल टाइम सर्विलांस कर सकते हैं, ट्रांसमिशन लाइंस का थेफ्ट प्रिवेंशन के लिए भी यूज कर सकते हैं। Ministry of environment, forest and climate change, anti poaching actions में फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को मॉनिटर करने के लिए या पोल्यूशन असेसमेंट के लिए ड्रोन यूज कर सकते हैं। Ministry of agriculture crop and soil health monitoring के लिए या फिर एंटी लोकस्ट वर्क के लिए, जब वो फसलों को बर्बाद कर देते हैं तो उसके लिए भी ड्रोन का इस्तेमाल कर पाएंगे। तो देखिए, एक, मैंने आपको स्लाइड रिव्यू दे दिया काफ़ी शॉर्ट में, तेजी से जानते रहिए। बहुत अनयूजुअल है कि यूपीएससी पूछे कौन सी मिनिस्ट्री किस पर्पज से इस्तेमाल कर सकती है ड्रोन, क्योंकि ड्रोन के कई सारे यूज हो सकते हैं। स्टिल अगर कुछ गाइडलाइन आई है तो जानते रहिए आप। अब आइए बात करते हैं two versus two agri market access issue के बारे में। Department of agriculture and farmers welfare ने यूएस का जो डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर है उनके साथ साइन किया है एक agreement two versus two agri market issue पे। टू वर्सेस टू का मतलब क्या है? आप हमारे दो फ्रूट्स को एक्सेस दीजिए, हम आपके दो फ्रूट्स को एक्सेस देंगे इंडियन मार्केट में। मतलब आप हमारी मदद करिए, हम आपकी करेंगे। ठीक है, ये है टू वर्सेस टू का मतलब। मतलब इसके जरिए जो अमेरिका है, यूएसए है, वो इंडियन मैंगोज और पोमीग्रेनेट यानी कि अनार, इसे एक्सेस देंगे यूएस मार्केट की, और इंडिया अपनी ओर से यूएस चेरीज और यूएस अल्फा अल्फा हे को एक्सेस देगा इंडियन मार्केट में। इससे ये जो फ्रूट्स हैं इनका एक्सपोर्ट बढ़ेगा और जो उनका इंपोर्ट है वो भी इंडिया में अच्छा हो जाएगा। तो आप हमें एक्सेस दीजिए, हम आपको देंगे। यही है two versus two agri market access issues. ये भी पूछा जा सकता है ये किसके लिए है, कोई ग्रेन के लिए है या किसी अन्य चीज के लिए है, तो आपको ये आइडिया रहे कि नहीं ये फ्रूट्स के लिए है। ठीक है, हमारा नेक्स्ट आर्टिकल फातिमा शेख जी के बारे में है। 9 जनवरी 2022 को गूगल ने ऑनर किया फातिमा शेख जी को एक डूडल के माध्यम से, जो कि इनकी वन नाइंटी फर्स्ट बर्थ एनिवर्सरी भी रही। जो फातिमा शेख जी हैं वो इंडियन एजुकेटर रही हैं, ये कलीग रही हैं ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले जी की। फातिमा शेख जी मियां उस्मान शेख जी की बहन थी, जिनके घर में ही ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले जी रहा करते थे।
ये फर्स्ट मुस्लिम वुमेन एजुकेटर रही या टीचर रही मॉडर्न इंडिया की, जिन्होंने दलित चिल्ड्रन को फुले जी के स्कूल में पढ़ाया भी। ज्योतिबा फुले जी और सावित्रीबाई फुले जी और फातिमा शेख जी, मतलब उनके साथ ही फातिमा शेख जी जो थी वो एजुकेशन स्प्रेड करने का काम करती थी डाउन ट्रोडन कम्युनिटीज़ के लिए। जो शेख जी हैं उनका, उनकी मुलाकात सावित्रीबाई फुले जी से हुई थी जब ये दोनों लोग एक टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन में ट्रेनिंग के लिए गए थे, जिसे रन किया जा रहा था सिंथिया फरार जी के द्वारा, जो अमेरिकन मिशनरी थे। उन्होंने 5 स्कूलों में पढ़ाया है जिन्हें फुले जी के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था। इसके अतिरिक्त 1951 में उन्होंने 2 स्कूल्स को बॉम्बे में फाउंड भी किया था। तो देखिए, हम ज्योतिबा फुले जी और सावित्रीबाई फुले जी के बारे में अक्सर पढ़ते हैं, फातिमा शेख जी के बारे में हम में से कम लोगों को ही पता रहा होगा। तो अब आपके पास इनके बारे में भी जानकारी है।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ग्रेट रेजिग्नेशन के बारे में है। रेजिग्नेशन तो समझते ही होंगे आप, जॉब को छोड़ देना। 2020 में रेजिग्नेशन रेट यूएसए में बहुत ज्यादा बढ़ गया, डेफिनेटली कॉज ऑफ पेंडेमिक। अब पेंडेमिक में जहां लोग अपनी जॉब बचाना चाहते हैं, वहीं पर यूएसए में बहुत बड़ी संख्या में लोगों ने अपनी जॉब को छोड़ा, रिजाइन किया, और इसीलिए ये टर्म ओरिजिनेट होकर आया ग्रेट रेजिग्नेशन। पहले डेटा देखते हैं और फिर बाकी की बातें समझते हैं। नवंबर 2021 में 4.5 मिलियन वर्कर्स ने अपनी जॉब को छोड़ दिया, यूएस लेबर डिपार्टमेंट का ये डेटा है। फर्दर 3% जो वर्कफोर्स है वहां का, उन्होंने अपनी जॉब को क्विट किया, ऐसा डेटा निकल के आया। ये इंडिकेट ये बताता है कि 2021 में अमेरिका में लगभग 75.5 मिलियन लोगों ने अपनी जॉब से रिजाइन किया। एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट हैं एंथनी क्लॉट्स, उन्होंने इस प्रकार मैसिव स्केल पे रेजिग्नेशन को ग्रेट रेजिग्नेशन ये टर्म दिया है, जहां पर वो ये कहते हैं कि लोग वर्क लाइफ इक्वेशन में लाइफ को तवज्जो दे रहे हैं। जो लो वेज वर्कर्स रहे उन्होंने अपनी जॉब को ज्यादा छोड़ा comparison to higher paid counterparts, जिनको ज्यादा सैलरी मिल रही थी उन्होंने जॉब्स को मेंटेन किया। जो जॉब्स छोड़े गए वो ऐसे सेक्टर्स में थे जहां पर कोविड नाइनटीन का खतरा, खतरा जो है वो ज्यादा था, जैसे कि hospitality sector, health care, social assistance, transportation, warehousing, utilities, जो लगातार पब्लिक से इंगेज थे, तो उन्हें कोविड नाइनटीन का खतरा भी ज्यादा था। अगर उनके वेजेस कम थे तो उन्होंने अपनी जॉब छोड़ दी, रिजाइन कर दिया, ताकि वो अपनी लाइफ को बचा सके कंपैरिजन टू वर्क। उन्होंने वर्क लाइफ इक्वेशन में लाइफ को ज्यादा तवज्जो दी। जो ग्रेट रेजिग्नेशन है ये कोविड नाइनटीन की वजह से हुआ श्योरली। इसके अलावा एक कारण और भी रहा कि जो लोग रेगुलर जॉब्स में थे, अगर उन्हें कहीं वर्क फ्रॉम होम का ऑफर मिला, थोड़े कम पैसे भी मिले, तो उन्होंने अपने रेगुलर जॉब को रिजाइन कर दिया और वर्क फ्रॉम होम को चूज किया। फर्दर कुछ लोगों ने स्टेबल प्रोफेशन की चाह में भी
अपनी जॉब्स को छोड़ा। अब इसकी वजह से हुआ यह है कि जो कंपनीज हैं वो लेबर्स को ज़्यादा अच्छी सैलरी और बेनिफिट्स दे रहे हैं ताकि लेबर फोर्स उनके पास रुका रहे। तो ये बात हुई ग्रेट रेजिग्नेशन के बारे में। ऐसा कुछ निकल के आए तो आप जानते रहिए ये पूरा मामला।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल दो ड्रग्स यानी कि दवाइयों के बारे में है, जिन्हें अभी हाल ही में कोविड नाइनटीन के ट्रीटमेंट के लिए डब्ल्यू एच ओ ने रिकमेंड किया है। उनमें से पहली दवाई का नाम है बैरिसिटिनिब और दूसरे का नाम है सोत्रोविमाब। सबसे पहले हम बात करेंगे बैरिसिटिनिब के बारे में। ये एक ओरल ड्रग है, मतलब इसका कोई इंजेक्शन नहीं लगता, इसे ओरली खाया जाता है। इसका इस्तेमाल रूमेटॉइड आर्थराइटिस के ट्रीटमेंट के लिए अभी तक किया जाता रहा है, लेकिन अब इसे बहुत ही स्ट्रांगली रिकमेंड किया जा रहा है ऐसे पेशेंट्स के लिए जिनमें सीवियर या फिर क्रिटिकल केसेस देखे जा रहे हैं कोविड नाइनटीन के। यद्यपि ये दवा अकेले नहीं दी जाती, बैरिसिटिनिब को कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के साथ ही दिया जाता है। इन दोनों दवाओं को मिक्स करके ऐसे पेशेंट्स का ट्रीटमेंट कर दिया जाता है। जो दूसरी दवा है दैट इज सोत्रोविमाब। जो सोत्रोविमाब है ये मोनोक्लोनल एंटीबॉडी ड्रग है, जो बेसिकली करता क्या है ये इंपॉर्टेंट है। जो सार्स कोव टू के स्पाइक्स होते हैं, जैसे एक प्रोटीन स्पाइक्स आपको देखने को मिलता है जब भी आप सार्स कोव टू की इमेज देखते हैं तो, ठीक है, तो ये उनके साथ या उन्हें बेसिकली बाइंड कर देता है, उन्हें बांध देता है, जिसके बाद वो एक्टिवेट नहीं हो पाते हैं और जो ह्यूमन सेल्स हैं वो उनके साथ खुद को जोड़ नहीं पाते। इससे उनका जो विस्तार है, जो उनका फैलाव है, वो रुक जाता है। इसका इस्तेमाल किया जा रहा है जो मॉडरेट या माइल्ड कोविड नाइनटीन के पेशेंट्स हैं उनके लिए, जिनको हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ सकता है। तो ये दवा इस्तेमाल करने के बाद हो सकता है उन्हें हॉस्पिटल में ना ले जाना पड़े। इस दवा का इस्तेमाल ऐसे लोगों में किया जा रहा है जो बुजुर्ग हैं या फिर जिनका इम्यून सिस्टम कॉम्प्रोमाइज्ड है, कमजोर हो चुका है, या वो पहले से किसी बीमारी से ग्रसित हैं लाइक डायबिटीज, हाइपरटेंशन, ओबेसिटी, या वो अनवैक्सीनेटेड हैं, तो उनके लिए इस दवा का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो अगर आपने वैक्सीन नहीं ली है अभी तक कोविड नाइनटीन की तो आपको लेना चाहिए, नहीं तो फिर आपको इस दवा की जरूरत पड़ने लग जाएगी। हमारा next article GIS based automated water connection के बारे में है। यूनियन डिफेंस मिनिस्टर ने हाल ही में इसे लॉन्च किया है। जो उनका ई छावनी पोर्टल है उसके अंडर में जो ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम यानी कि GIS based automatic water supply system है, ये कैसे वर्क करेगा मैं आपको बता देता हूं। बेसिकली जो कैंटोनमेंट एरिया में रहने वाले लोग हैं वो कैंटोनमेंट मैप के माध्यम से आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि उनके सबसे नजदीक में जो वाटर पाइपलाइन है वो कौन सी है। जो लोग उन्हें कनेक्शन देने आएंगे वो इसे पहले तो आइडेंटिफाई कर लेंगे, फिर बहुत ही ऑनलाइन वो पेमेंट कर देंगे। पेमेंट करते ही जो कनेक्शन है वो उन्हें अवेलेबल हो जाएगा और उसे ऐड कर दिया जाएगा हाउस होल्ड को, ताकि वो आसानी से पानी ले पाएंगे। तो सब कुछ ऑटोमेटेड है।
मैनुअल सिस्टम इसमें इन्वॉल्व नहीं है। इस प्रकार की व्यवस्था अन्य जगहों पे भी होनी चाहिए और भारत में इस प्रकार की व्यवस्था पहली बार ऑप्ट की गई जहां पर सब कुछ इंस्टेंटली ऑनलाइन मोड में हो जा रहा है, वाटर कनेक्शन लेने का काम। जो ऑटोमेटेड कम्युनिटी हॉल बुकिंग है जो कि इसी तरह लॉन्च किया गया, इसमें वो ऑनलाइन बुक कर सकते हैं बिना किसी फिजिकल एप्लीकेशन के। That's all. First transmission triple P project, power grid corporation of India limited यानी कि पावर ग्रिड ने अभी हाल ही में साइन किया है एक ज्वाइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट। किसके साथ? अफ्रीका 50 के साथ। क्यों किया है? ताकि केन्या में ट्रांसमिशन प्रोजेक्ट लॉन्च किया जा सके। किस चीज का ट्रांसमिशन? इलेक्ट्रिसिटी का ट्रांसमिशन या पावर का ट्रांसमिशन। अगर ऐसा होता है तो ये अफ्रीका का पहला ऐसा ट्रांसमिशन प्रोजेक्ट बन जाएगा जो कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल पे वर्क कर रहा होगा। इसका उद्देश्य ये होगा कि कीनिया में ट्रांसमिशन लाइंस को बेहतर किया जाए, वो भी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप फ्रेमवर्क के माध्यम पे। इस प्रोजेक्ट के तहत जो पावर ग्रिड है वो टेक्निकल और ऑपरेशनल नो हाउ प्रोवाइड करवाएगा, जबकि अफ्रीका 50 ये प्रोजेक्ट डेवलपमेंट और फाइनेंशियल एक्सपर्टीज देंगे और ये दोनों लोग मिलकर कीनियन गवर्नमेंट के साथ कोलैबोरेट करेंगे और वहां पे इन्वेस्टमेंट करेंगे। हम बात करेंगे कि ये जो एंटिटी है जिसे हम कह रहे हैं अफ्रीका 50, ये है क्या। एक बार कंप्लीट हो जाए तो ये प्रोजेक्ट पहला इंडिपेंडेंट पावर ट्रांसमिशन प्रोजेक्ट बन जाएगा कीनिया का। इसके माध्यम से एक रेफरेंस पॉइंट भी तैयार हो जाएगा अफ्रीका में, जहां पर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप बेसिस पे ट्रांसमिशन लाइंस को बिछाया जाएगा। जो प्रोजेक्ट है ये सप्लाई और रिलायबिलिटी दोनों को ही बेहतर करेगा वेस्टर्न केन्या में। फर्दर एक रास्ता भी खोलेगा कि पावर ट्रांसमिशन नेटवर्क में जो एंटिटीज हैं वो इन्वेस्ट कर पाएंगी। बात करते हैं अफ्रीका 50 के बारे में। अफ्रीका 50 एक इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट प्लेटफॉर्म है जिसका उद्देश्य ये है कि अफ्रीका में इकोनॉमिक ग्रोथ को इंप्रूव किया जाए, इन्वेस्टमेंट को इंसेंटिवाइज किया जाए। जो बैंकेबल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं, मतलब ऐसे प्रोजेक्ट्स जिनमें इन्वेस्टमेंट करने पर नुकसान नहीं होगा, उनमें इन्वेस्टमेंट को कैटर किया जाए, पब्लिक सेक्टर कैपिटल को कैटलाइज किया जाए इंफ्रा को डेवलप करने के लिए, प्राइवेट सेक्टर की फंडिंग को भी मोबिलाइज किया जाए ताकि फाइनेंशियल रिटर्न और इंपैक्ट दोनों बढ़िया हो सकें। करेंटली अफ्रीका 50 में 31 शेयर होल्डर्स हैं, जिनमें 28 अफ्रीकन कंट्रीज हैं। इसके अलावा इसका हिस्सा है African Development Bank, Central Bank of West African States and Bank Al Maghrib. ये सभी इसका हिस्सा है। हमारा next article Indu Malhotra panel के बारे में है। सुप्रीम कोर्ट ने अभी हाल ही में इंदु मल्होत्रा जी को चेयरपर्सन बनाया है एक इंक्वायरी कमेटी का। वो हेड करेंगी इसे कुछ अन्य मेंबर्स के साथ। बहुत ही महत्वपूर्ण काम सौंपा गया है। इंक्वायरी कमेटी का काम यह होगा कि प्राइम मिनिस्टर की जो विजिट थी पंजाब में, वहां पर जो सिक्योरिटी ब्रीच का मामला आया, ये इस पूरे मामले की जांच पड़ताल करें।
जो कि 5 जनवरी की घटना है, आप लोगों के संज्ञान में जरूर से आ गई होगी। जो कमेटी है उसे हेड किया जा रहा है जस्टिस, जो कि रिटायर हो चुकी हैं, इंदु मल्होत्रा जी के द्वारा। फर्दर इसका हिस्सा होंगे डीजीएनआईए यानी कि national investigation agency, DG security of Punjab, registrar general of Punjab और हरियाणा हाई कोर्ट के। ये सारे लोग इस कमेटी का हिस्सा बनेंगे। फर्दर एपेक्स कोर्ट ने एक ऑर्डर भी पास किया है। ये जो ऑर्डर पास किया गया इस पैनल के संबंध में, जिनके, जिसके आधार पर ये पूरा इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा, ये बेसिकली एक पिटिशन के जवाब में था जिसे एक एनजीओ लॉयर्स वॉइस ने फाइल किया था, जहां पे उन्होंने मांग की थी कि अप्रोप्रिएट डायरेक्शंस दिए जाएं सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि जिस प्रकार से प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी में ब्रीच हुई ऐसा ना हो, और भी जो कॉन्स्टिट्यूशनल डिग्नेटरीज हैं उनकी पोस्ट और उनकी जान सिक्योर्ड रहे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल बार्क के बारे में है। बार्क का फुल फॉर्म है ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल। इन्होंने अपनी रेटिंग को एक बार फिर से रिज्यूम कर दिया है न्यूज चैनल्स के लिए। आपको बता दें कि ऑर्गेनाइजेशन ने प्रोसीजर्स एंड प्रोटोकॉल्स में काफी ज्यादा बदलाव किए हैं ताकि जो प्रॉब्लम पहले आई थी वो दोबारा ना आए। क्या थी प्रॉब्लम पहले बता देता हूं। टीआरपी मैनिपुलेशन का मामला आया था। मुंबई पुलिस ने एक रैकेट को बर्स्ट किया था जहां पे तीन news agencies, private news agencies TRP को मैनिपुलेट कर रहे थे ज्यादा एडवर्टीजमेंट्स अचीव करने के लिए। पहले बात करते हैं बार्क के बारे में, फिर बाकी की बातें भी समझते हैं। बार्क को क्रिएट किया गया था 2010 में। ये एक इंडस्ट्री बॉडी है। What is the meaning of industry body? Industry body का मतलब यह है कि इंडस्ट्री से एसोसिएटेड स्टेक होल्डर्स मिलकर इस बॉडी का निर्माण करते हैं। जैसे कि इसे ज्वाइंटली ओन किया जाता है advertisers, ad agencies, broadcasting companies, Indian Society of advisers के रिप्रेजेंटेटिव, इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन और advertising agencies association of India के रिप्रेजेंटेटिव्स भी इसका हिस्सा होते हैं। तो ये सभी लोग मिलकर इस बार्क को तैयार करते हैं। अब देखिए, Ministry of Information and Broadcasting ने policy guidelines for television rating agencies इसे तैयार किया जनवरी 10 2014 में। जुलाई 2015 से बार्क को यह जिम्मेदारी दे दी गई कि टेलीविजन की रेटिंग कैसे डिसाइड की जाएगी, आप इस बात को संज्ञान में लीजिए। और ये सारी जिम्मेदारी अब बार्क के ऊपर आ गई। बार्क को यह कैलकुलेट करना था कि किस प्राइवेट न्यूज चैनल या फिर किसी भी चैनल का जो टीआरपी है वो कितना ज्यादा या कितना कम है। ये बहुत जरूरी होता है उन न्यूज एजेंसीज के लिए, फर्दर ये जरूरी होता है एडवर्टीजमेंट एजेंसीज के लिए भी, ताकि वो डिसाइड कर सकें कि उन्हें किस चैनल के लिए अपने एडवर्टीजमेंट्स देने हैं और किस प्राइस में देने हैं। इसलिए टीआरपी कैलकुलेशन बहुत जरूरी हो जाती है। टीआरपी क्या है? सामान्य भाषा में कोई भी व्यक्ति अगर एक मिनट से अधिक समय के लिए टेलीविजन खोल के बैठ जाए तो उसे व्यूअर माना जाएगा।
टीआरपी, जिसका फुल फॉर्म होता है target rating point, kind of metric है जिसके बेसिस पे ये इवेल्युएट किया जाता है कि कौन से न्यूज चैनल को ज्यादा देखा जा रहा है और कौन से न्यूज चैनल को कम देखा जा रहा है। कुल मिला के ये व्यूअरशिप के बेसिस को या बेस को इवेल्युएट करता है। भारत में टीआरपी को रिकॉर्ड करने की जिम्मेदारी बार्क के ऊपर ही है, यानी कि ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल के ऊपर, जिसके लिए वो एक बारोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। क्या है ये बारोमीटर? बारोमीटर एक डिवाइस होती है जिसे कुछ सिलेक्टेड हाउस होल्ड्स के टेलीविजन्स में इंस्टॉल कर दिया जाता है, जिसकी मदद से ये पता चल सके कि वो हाउस होल्ड कौन सा न्यूज चैनल देख रहे हैं। एज ऑन डेट बार्क ने ऐसी डिवाइसेस लगभग चवालीस हजार हाउस होल्ड्स में इंस्टॉल कर रखी हैं। चवालीस हजार घरों में ये डिवाइसेस लगाई जाती हैं। जब घरों का चुनाव किया जाता है तो सभी इनकम ग्रुप्स को चूज किया जाता है, जैसे कि स्लम में रहने वाले जो हाउस होल्ड्स हैं उनसे लेकर जो हाई Society इंडिविजुअल्स हैं उन तक के घरों में इन डिवाइसेस को इंस्टॉल कर दिया जाता है। फर्दर घरों में अलग-अलग रिमोट भी दिए जाते हैं अलग-अलग इंडिविजुअल्स को, ताकि ये पता किया जा सके कि वो न्यूज चैनल देखने वाला व्यक्ति किस एज ग्रुप का है, फर्दर वो किस इनकम ग्रुप में आता है। देखिए, जो भी न्यूज चैनल्स वगैरह चलाए जाते हैं, हर न्यूज चैनल का अपना एक ऑडियो वाटरमार्क होता है जो उनकी न्यूज के साथ चलता रहता है। वो हमें सुनाई नहीं देता, लेकिन उसे डेडिकेटेड हार्डवेयर या फिर सॉफ्टवेयर की मदद से सुना जा सकता है, जिससे ये पता चल जाता है कि टेलीविजन पे कौन सा न्यूज चैनल चल रहा है। ये बारोमीटर इसी ऑडियो वाटरमार्क का इस्तेमाल करता है ये पहचानने के लिए कि कौन सा न्यूज चैनल चल रहा है, और उसी के बेसिस पे ये डेटा कलेक्ट करता है। अब इसका मिसयूज कैसे किया गया? कुछ प्राइवेट न्यूज चैनल्स ने ये पता कर लिया कैसे कौन से हाउस होल्ड्स हैं जहां पर बार्क ने बारोमीटर लगाए हैं। उन्होंने उन हाउस होल्ड्स को 400 से 700 रुपए पर मंथ देने शुरू कर दिए और उन्होंने इस पैसे के बदले में उस डेडिकेटेड चैनल को एक सर्टेन टाइम पर खोल के रखना स्टार्ट कर दिया, जिससे उन चैनल्स की रेटिंग काफी तेजी से ऊपर जाने लगी, उनका टीआरपी बढ़ने लगा और उन्हें बहुत ही महंगे और ज्यादा अच्छे एड्स मिलने लगे। उन्हें प्रॉफिट हुआ तो उनके लिए 400 से 700 रुपए पर हाउस होल्ड देना महंगा नहीं पड़ता था, ये उनके लिए आसान था और इसके जरिए वो टीआरपी को फ्रिक्वेंटली मैनिपुलेट कर रहे थे। लेकिन ये एक लेवल प्लेइंग फील्ड खराब कर रहा था। जब ये मामला बाहर आया तो बार्क की भी काफी किरकिरी हुई और अभी बार्क ने इस संबंध में कई सारे महत्वपूर्ण बदलाव किए हैं। हमारा next article global risk report 2022 के बारे में है। हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने रिलीज किया seventeenth edition of global risk report 2022, जहां पे भारत जो टॉप 5 रिस्क फेस कर रहा है उसे डिस्कस किया गया। ये ग्लोबल रिस्क परसेप्शन को इवैल्यूएट करते हैं।
जहां पे रिस्क एक्सपर्ट्स, वर्ल्ड लीडर्स जो बिजनेस में इन्वॉल्व हैं, गवर्नमेंट्स या सिविल सोसाइटीज, ये जो भी रिस्क फेस करने वाले हैं उन्हें इवेलुएट कर लिया जाता है। ये एग्जामिन करते हैं रिस्क को पांच कैटेगरीज में: economic risk, environmental risk, geopolitical risk, societal risk और टेक्नोलॉजिकल रिस्क। फर्दर आगे देखते हैं, आगे जब हम बढ़ते हैं तो यहां पर यह पाया गया कि जो एक्सट्रीम वेदर है वो दुनिया का सबसे बड़ा शॉर्ट टर्म रिस्क है। मतलब दो साल के भीतर के रिस्क को हम शॉर्ट टर्म रिस्क कह रहे हैं। फ्रिक्वेंट फ्लड्स का आना, फमाइन का आना, सूखा पड़ना या फिर बहुत तेज बारिश होना, ये सब एक्सट्रीम वेदर का पार्ट होंगे जो कि शॉर्ट टर्म में बड़े रिस्क हैं। मीडियम और लॉन्ग टर्म रिस्क जो कि दो से दस सालों के बीच में इवेलुएट किया जा रहा है, that will be failure of climate action. अब देखिए यहां पर क्या निकल के आया, भारत जो पांच रिस्क फेस कर रहा है या फेस करेगा, that will be disillusionment among youngsters. Youngsters disillusionment face करेंगे, मतलब वो अब चीजों को लेकर अवेयर होंगे और उनका जो भरोसा है, जो उनका कॉन्फिडेंस है, जो एग्जिस्टिंग इकोनॉमिक, पॉलिटिकल या सोशल स्ट्रक्चर है, पूरे ग्लोबल लेवल पे बात की जा रही है, वो डाउन जाएगा। इसका रिजल्ट ये होगा कि वो डिसएंगेजमेंट दिखाएंगे, उनका कॉन्फिडेंस सरकारों में गिरेगा और अब वो जो इकोनॉमिक पॉलिसीज, जो पॉलिटिकल पॉलिसीज हैं, उन पर कम भरोसा करेंगे। ये होगा पहला रिस्क। दूसरा होगा डिजिटल इनइक्वलिटी, तीसरा होगा इंटरस्टेट रिलेशंस में गड़बड़ी आना, चौथा होगा डेट क्राइसिस और पांचवा होगा टेक्नोलॉजी गवर्नेंस का फेल्योर। बात करते हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में। ये एक स्विस नॉन प्रॉफिट फाउंडेशन है, 1971 में फाउंड किया गया, स्विट्जरलैंड के जिनेवा में बेस्ड है। ये स्विस अथॉरिटीज इसे international institution for public private cooperation recognise करते हैं। इसका ऑब्जेक्टिव यही है कि दुनिया भर में जो स्थितियां हैं उनमें सुधार आए, चाहे वो बिजनेस, पॉलिटिकल, एकेडमिक या अदर लेवल की प्रॉब्लम्स हो, उन्हें इवेलुएट किया जाए। फाउंडर और एग्जीक्यूटिव चेयरमैन हैं क्लॉस स्क्वैब। कुछ इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स जो डब्ल्यू ई एफ पब्लिश करता है उनके नाम जरूरी हैं। Energy transition index, global competitiveness report, global gender gap report, global risk report, global travel and tourism report. कई बार बहुत ही साधारण प्रश्न यूपीएससी पूछती है कि इनमें से कौन सी रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है और आपको ये जानकारी होनी चाहिए। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार के बारे में है। 2021-22 को अभी वर्चुअली लॉन्च किया गया। 2016-17 में इसे इंस्टीट्यूट किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा। स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार, तो यहां पर विद्यालय को सेंटर में रखेंगे, ये बात याद रहेगी कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन इन्वॉल्व है। एम था कि हम रिकॉग्नाइज करें, इंस्पायर करें और सेलिब्रेट करें उन एक्सीलेंसेस को जो सैनिटेशन और हाइजीन को मेंटेन कर रहे हैं स्कूल्स में। स्कूल में साफ सफाई हो, बच्चे इस संबंध में अवेयर हों, यही इसका उद्देश्य है।
इसमें सभी कैटेगरीज के जो कॉलेजेस हैं वो कवर्ड हैं, जैसे कि government colleges, government aided colleges और प्राइवेट स्कूल्स, मतलब स्कूल्स एंड कॉलेजेस इसका हिस्सा हैं। यहाँ पर देखिए, अभी हम बात कर रहे थे कवरेज की, फर्दर बात करते हैं कैटेगरीज की। इसमें टोटल छह सब कैटेगरीज में इवेल्युएशन होता है, that is water, sanitation, hand washing with soap यानी कि साबुन से हाथ धोना, operation and maintenance, health infra का, behavioural change and capacity building, और एक और ऐड किया गया new, that is COVID nineteen preparedness and response application. Schools के पास इनफ टाइम होगा इस एप्लीकेशन को फिल करने के लिए कि हम इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और नेशनल लेवल पे ये जो स्कूल्स हैं उन्हें अवार्ड किया जाएगा। फर्दर अगर किसी स्कूल ने पार्टिसिपेट किया है तो उन्हें एक सर्टिफिकेट पार्टिसिपेशन का भी दिया जाएगा और रैंकिंग भी दी जाएगी ताकि वो खुद को इम्प्रूव कर सकें। हमारा next article global women's health tech award के बारे में है। हाल ही में दो स्टार्टअप्स को, जिनका नाम निर्मयी हेल्थ एनालिटिक्स और एनएसएल टेक्नोलॉजीज है, उन्हें यह अवार्ड दिया गया है, जिन्होंने वुमेन की हेल्थ को इंप्रूव करने के लिए टेक्नोलॉजी में बड़े बदलाव किए। ये जो दोनों स्टार्टअप हैं इन्हें डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक और बिराक का सपोर्ट मिल रहा है। इस अवार्ड को अगस्त 2021 में ही वर्ल्ड बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया और कंज्यूमर टेक्नोलॉजी एसोसिएशन CTA भी इसका हिस्सा रहा। ये इनोवेटिव स्टार्टअप्स को रिकॉग्नाइज करते हैं जो वुमेन की हेल्थ को इंप्रूव करने के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं। कैटेगरीज, इसमें तीन कैटेगरीज में अवार्ड दिए जाते हैं। अगर किसी स्टार्टअप ने रिप्रोडक्टिव हेल्थ प्रेगनेंसी के संबंध में कोई इनोवेशन किया है, या फिर general women's and adolescent health के संबंध में कोई इनोवेशन किया है, या वर्ल्ड सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के संबंध में कोई काम किया है, तो अवार्ड मिलेगा। जो पहला अवार्ड दिया गया निर्मयी हेल्थ एनालिटिक्स को, क्यों दिया गया? इन्होंने एक सॉफ्टवेयर बेस्ड मेडिकल डिवाइस तैयार की है जो ब्रेस्ट कैंसर को बहुत ही कम उम्र में या अर्ली एजेस में, अर्ली समय में आइडेंटिफाई कर पाएगा। ये बहुत ही सिंपल और प्राइवेट तरीका होगा जो सभी एज ग्रुप की वुमेन इस्तेमाल कर पाएंगी। इसमें कम खर्च आएगा, ये एक्यूरेट है, ऑटोमेटेड है, पोर्टेबल है, कॉन्टैक्टलेस है, रेडिएशन फ्री है और पेनलेस है। काफी बढ़िया ये पूरा सिस्टम है, सॉफ्टवेयर बेस्ड ये मेडिकल डिवाइस है। एनएसएल टेक्नोलॉजीज लिमिटेड को ये अवार्ड दिया गया क्योंकि उन्होंने फेटल लाइट नाम की एक डिवाइस बनाई है। फेटल का मतलब होता है भ्रूण, यानी कि जो बच्चा गर्भ में होता है। ये next generation AI powered fetal heart rate monitor है जो कि ईसीजी सिग्नल्स का इस्तेमाल करके जो महिलाएं लेबर में हैं, मतलब कि उनका बच्चा पैदा होने वाला है या बच्चे को गर्भ में आए 37 वीक्स बीत चुके हैं, उनकी हेल्थ को इवेल्युएट कर पाता है, इसलिए ये इन्हें अवार्ड दिया गया। हमारा next article gateway to hell के बारे में है, यानी कि नरक का दरवाजा। धरती पर है एक नरक का दरवाजा अभी वर्तमान में, तुर्कमेनिस्तान के प्रेसिडेंट ने अभी ऑर्डर दिया है कि एक्सपर्ट्स वो रास्ता निकालें जिससे कि हम इस नरक के दरवाजे को यानी कि गेटवे टू हेल को बंद कर सकें, क्योंकि अक्सर यहाँ से राक्षस या दैत्य निकलते रहते हैं जो धरती पर तबाही मचाते हैं। और कई बार तो कुछ लोग गलती से इस दरवाजे से नरक में भी चले गए, मतलब हेल में भी चले गए। तो देखिए ऐसा कुछ नहीं है, इसका केवल नाम गेटवे टू हेल है। ना तो यहाँ से कोई डेमन्स निकलते हैं, ना कोई राक्षस निकलते हैं, और ना ही वो धरती पर तबाही मचाते हैं, और ना ही आप इस रास्ते का इस्तेमाल करके हेल या फिर नरक में जा सकते हैं। इसका बस नाम गेटवे टू हेल है। बेसिकली ये 50 सालों से जल रहा है। आप समझ जाएंगे एग्जैक्टली ये है क्या। पहले इसकी लोकेशन देखिए। इसकी जो लोकेशन है ये आपको जो काराकुम डेजर्ट है वहाँ पर मिलेगी, और जो तुर्कमेनिस्तान की कैपिटल है अश्गाबात, उससे 260 किलोमीटर की दूरी पर इसकी लोकेशन है। ये टूरिस्ट डेस्टिनेशन है गेटवे टू हेल। वहाँ पे लोग घूमने जाते हैं नरक का दरवाज़ा देखने के लिए। काइंड ऑफ क्रेटर है ये जो पिछले 50 सालों से जल रहा है। नरक का दरवाज़ा, गेटवे टू हेल, नाम थोड़ा अजीब लग रहा था, तो तुर्कमेनिस्तान ने वहाँ पे 2018 में इसका नाम थोड़ा बदल दिया। उन्होंने कहा कि इसका नाम थोड़ा और अच्छा रखते हैं, तो इसे शाइनिंग ऑफ काराकुम रखा गया। अब लेकिन जो नाम है वो है, अब नाम बदल देने से कुछ हो थोड़ी जाएगा। अब देखिए ये तुर्कमेनिस्तान है, ठीक है। ये दरवाज़ा एक्चुअली में वहाँ पे एक विलेज है, रीजन है, उसे भी दरवाज़ा ही बोलते हैं, और यहीं पर ये काइंड ऑफ क्रेटर है। इसमें लगभग 50 सालों से आग जल रही है। अब ये हुआ कैसे कारनामा, देखिए क्रेटर कैसे बना, इसके ओरिजिन को लेकर बहुत सारे विवाद हैं, लेकिन एक जो नॉर्मल थियरी है वो ये है कि 1971 में पहले ये जो तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, जो सेंट्रल एशिया के 5 देश हैं, ये यूएसएसआर का पार्ट हुआ करते थे। तो यूएसएसआर ने ही उस समय 1971 में यहाँ पे ड्रिलिंग ऑपरेशन चलाया पेट्रोलियम की खोज के लिए। पेट्रोलियम तो नहीं मिला, लेकिन जब वो ड्रिलिंग कर रहे थे तो गलती से उन्होंने नेचुरल गैस के एक पॉकेट को हिट कर दिया। वो वहां पर उस हिट की वजह से एक क्रेटर बन गया, एक बहुत बड़ा सा गड्ढा बन गया और उसमें से मीथेन गैस निकलने लगी। ये सब कुछ गलती से हुआ था, उन्हें आइडिया नहीं था कि यहाँ पे कोई नेचुरल गैस का पैकेट है। मीथेन काफ़ी तेज़ी से निकल रही थी। जो एक्सप्लोरर्स थे उन्हें लगा कि ऐसे तो एटमॉस्फेयर में बहुत सारी मीथेन निकल जाएगी, हम इसका करें क्या। तो इंसान को जब कुछ समझ में नहीं आता तो वो आग लगा देता है। उन्हें भी कुछ समझ में नहीं आ रहा था तो उन्होंने आग लगा दी। बोले ठीक है इसी में आग लगा दो, जो थोड़ी बहुत मीथेन निकल रही है वो खत्म हो जाएगी। अब वो मीथेन इतनी थी कि वो निकल ही जा रही है, खत्म ही नहीं हो रही है। उन्हें लगा था हो सकता है 2-4 दिन में, 10 दिन में, 20 दिन में, 50 दिन में बंद हो जाएगी आग, लेकिन वो 50 साल से जले जा रही है, जले जा रही है, मीथेन निकला जा रहा है, वो जले जा रही है, बंद ही नहीं हो रही है ये आग, और अभी तक जल ही रही है। इसीलिए चूंकि एक बड़ा सा क्रेटर है जिसमें आग जल रही है तो इसे उन लोगों ने नाम दे रखा है गेटवे टू हेल। हालांकि कुछ लोग इस पे विवाद करते हैं। जियोलॉजिस्ट का मानना है कि ये क्रेटर 1960 में नहीं बना था, अ, 1980 में नहीं बना था जो सोवियत थियरी है, बल्कि 1960 में ही बन गया था। इन्होंने तो बस बाद में जाके उसमें आग लगा दी एक्सपेरिमेंट करने के लिए, कुछ अच्छा लगा होगा उन्हें तो उन्होंने आग लगा दी। हालांकि एक कैनेडियन एक्सप्लोरर का ये भी मानना है कि ये क्रेटर उससे भी पुराना हो सकता है, बस इन्होंने बाद में हो सकता है उसको ऑब्जर्व कर लिया हो।
तो रीज़न यही था। अभी देखिए क्लोज करने के दो रीजंस हैं, एक तो ये मीथेन निकल रही है तो एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंच रहा है, फर्दर मे भी वहां पे और एक्सप्लोरेशन करना चाहते हो नेचुरल गैस का ताकि उसे इकोनॉमिकली यूज कर सकें। So that was all about gateway to hell. उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल बुंगलोती के बारे में है। बुद्धिस्ट मॉन्क जो सेफ्रान रोब पहनते हैं, यानी कि केसरिया रंग का लबादा, उसमें जो वो बुंगलोती का इस्तेमाल कर रहे हैं, इससे आसाम में जो विलेजेस हैं उनको काफ़ी ज़्यादा बूस्ट मिल रहा है। बुंगलोती है क्या बेसिकली? बुंगलोती एक क्रीपर है, यानी कि लता है जो पेड़ों पे चढ़ जाया करती है। बेसिकली ये जैक फ्रूट ट्री जो होता है, यानी कि जो कटहल का पेड़ होता है, उसकी रूट्स के साथ चिपक जाते हैं और उसके बाद इनमें से एक सैफरन डाई निकलती है जिसका इस्तेमाल बुद्धिस्ट मॉन्क अपने कपड़े के कलर को चेंज करने के लिए करते हैं। जो बुद्धिस्ट भिक्षु होते हैं आसाम के, वही इसका इस्तेमाल करते हैं। जो बुद्धिस्ट विलेज है ईस्टर्न आसाम का, जो कि चराई देव डिस्ट्रिक्ट में है, उन्होंने तो एक फॉरेस्ट को भी अडॉप्ट कर लिया है प्रिजर्व करने के लिए, चाला रिजर्व फॉरेस्ट। इसके ये सारी बातें तो आपने समझ ही ली हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पहले multi dimensional adventure sport expedition के बारे में है। मल्टी डायमेंशनल एडवेंचर मतलब एडवेंचर तो आपको समझ में आ रहा होगा, मल्टी डायमेंशनल क्यों बोल रहे हैं? बिकॉज इसमें कोई एक एडवेंचर स्पोर्ट इन्वॉल्व नहीं था, बल्कि एक से ज़्यादा एडवेंचर स्पोर्ट्स इन्वॉल्व थे। एक प्रकार का एक्सपीडिशन था, इसमें कौन लोग शामिल थे और किस प्रकार के स्पोर्ट्स जो एडवेंचर से रिलेटेड हैं वो शामिल थे, उस पर बात करते हैं। हाल ही में डिफेंस मिनिस्टर ने फ्लैग इन किया जो इंडिया का पहला multi dimensional adventure sport expedition है उसे। ये जो एक्सपीडिशन है वो फ्रांस के लिए है, जो एक्चुअली में ऑर्गेनाइज किया जा रहा है National Institute of Mountaineering and Allied Service Allied Sports NIMAS के द्वारा। हालांकि ये स्पोर्ट केवल फ्रांस में नहीं रहेगा, और भी एंटिटीज इसमें या और रीजन्स इसमें इन्वॉल्व रहेंगे। आज़ादी का अमृत महोत्सव का हिस्सा है ये। नवंबर 2021 में इसे कंडक्ट किया गया था। डायरेक्टर जो रहे निमास के कर्नल सरफराज सिंह जी, उन्होंने ही इसे स्टार्ट किया। 12 लोग इसमें शामिल थे, ठीक है। उनकी इस वो जो डायरेक्टर थे सरफराज सिंह जी, उन्होंने ही इस टीम को लीड किया था, जिसमें 8 तो आर्मी पर्सनल थे और 4 अरुणाचल प्रदेश के यंगस्टर्स थे। क्या था स्पोर्ट इसमें, क्या था इसमें? देखिए 250 किलोमीटर की तो विंटर ट्रैकिंग थी, मतलब जो पहाड़ी होती है उस पर चढ़ाई करनी थी सर्दियों वाले बर्फीले पहाड़ों पे, जो कि आल्प्स माउंटेन पे, ये आल्प्स माउंटेन रेंजेस पर चढ़ाई करनी थी। फर्दर साइकिलिंग करनी थी आल्प्स माउंटेन रेंज से लेकर इंग्लिश चैनल तक, डुंकिक तक, फ्रांस, स्विट्जरलैंड और बेल्जियम से होते हुए। फर्दर मेडिटेरेनियन सी में स्कूबा डाइविंग भी करनी थी। तो आपने देखा कि एक से ज़्यादा एडवेंचरस स्पोर्ट्स इसमें शामिल है। बात करते हैं निमास के बारे में। निमास एक एडवांस स्पोर्ट ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, वेस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट जो अरुणाचल प्रदेश का है वहां पर सिचुएटेड है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के तहत ये काम करते हैं। तो कल हेनले पासपोर्ट इंडेक्स ऑफ 2022 के बारे में है।
हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 को अभी हाल ही में रिलीज किया गया है। लेटेस्ट एडिशन ने रिकॉर्ड ब्रेकिंग लेवल दिखाया है ट्रैवल फ्रीडम का, जो टॉप रैंकिंग कंट्रीज हैं जैसे कि जापान और सिंगापुर। यहाँ के लोग बहुत ही आसानी से किसी दूसरे देश में जाके ट्रैवल कर सकते हैं। इतनी सहूलियत डेफिनेटली इंडियंस को तो बिल्कुल भी नहीं है। कौन रिलीज करता है ये इंडेक्स? इस इंडेक्स को रिलीज किया जाता है हेनले एंड पार्टनर्स के द्वारा, जो कि एक London based global citizenship and residence advisory firm है। काइंड ऑफ एडवाइजरी रोल ये प्ले करते हैं और इवेल्युएट करते हैं कि कौन से देश को ज़्यादा एक्सेस मिल रही है दुनिया भर में। 2005 से ही ये firm Henley passport index release कर रही है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जो है ये ओरिजिनल रैंकिंग देती है दुनिया भर के पासपोर्ट्स को according to their number of destinations. मतलब ये है कि जिन लोगों ने भी उस देश का पासपोर्ट होल्ड कर रखा है वो आसानी से बिना प्रायर वीज़ा के कितनी जगहों पे विजिट कर सकते हैं। इससे ये पता चलता है कि किस देश का पासपोर्ट कितना ज़्यादा ताकतवर है या कितना ज़्यादा कमज़ोर है। कमज़ोर का मतलब यहाँ माल न्यूट्रिशन से नहीं और ताकतवर का मतलब यहाँ थॉर के हथौड़े से नहीं है। ताकतवर का मतलब ये है कि उस देश के लोग या तो बिना वीज़ा के किसी देश में विजिट कर सकते हैं या फिर उन्हें वीज़ा ऑन अराइवल की सुविधा मिलती है। जब वो उस देश में पहुंच जाएंगे तो उसके बाद उन्हें एयरपोर्ट पे ही वहां का वीज़ा मिल जाएगा। तो ये सहूलियतें जिस देश को ज़्यादा मिलती हैं उस देश के पासपोर्ट को ज़्यादा ताकतवर माना जाएगा। ये इंडेक्स 199 डिफरेंट पासपोर्ट को 227 डिफरेंट लेवल ऑफ डेस्टिनेशंस पे इवेल्युएट करता है। 227 जगहों को 199 अलग-अलग पासपोर्ट्स के साथ इवेल्युएट किया जाता है। इंडेक्स में जो डेटा इस्तेमाल किया जाता है वो कहाँ से आता है, क्या वो डेटा क्रेडिबल है, क्या हम इस इंडेक्स की बातों को सच मानें? बिल्कुल, ये जो डेटा इनके पास होता है वो होता है इयाटा का। इयाटा का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन। उसी का डेटा ये इस्तेमाल करते हैं इस इंडेक्स को तैयार करने के लिए। क्या निकल के आया? इंडिया को एटी थर्ड पोजीशन मिली है। बढ़िया पोजीशन तो डेफिनेटली नहीं कहेंगे इसे। यहाँ पर हम अपनी रैंक को शेयर कर रहे हैं साओ टोम के साथ। यू मस्ट हैव क्वेश्चन कि ये साओ टोम है कहाँ पे? ये है अफ्रीका। अफ्रीका के वेस्टर्न पार्ट में यहाँ पर आपको एक आइलैंड मिलेगा जो कि है साओ टोम। मैंने जितना मार्क किया है ये डेफिनेटली उससे भी छोटा मिलेगा आपको मैप में। हमारी जो पोजीशन है वो रवांडा और युगांडा से पीछे है। फिर भी मैं आपको बता दूं कि ये पिछले साल की तुलना में बेहतर है, बिकॉज लास्ट टाइम जो रैंक किया गया था उसमें इंडिया की रैंकिंग 90 थी, तो हमने 7 प्लेसेस बेहतर किया है। इंडिया को वीज़ा फ्री एक्सेस मिलता है 60 डेस्टिनेशंस पे वर्ल्ड वाइड, और अब हमें एक्सेस ओमान और अर्मीनिया में भी मिलता है। 2006 के बाद 35 ऐसे डेस्टिनेशंस ऐड हुए हैं जहां पर इंडियंस वीज़ा फ्री ट्रेवल कर सकते हैं। जापान और सिंगापुर ने इस लिस्ट को टॉप किया है। यहाँ के जो सिटीजन्स हैं वो 192 डेस्टिनेशंस पे बिना वीज़ा के विजिट कर सकते हैं, तो यहाँ के लोगों को ज़्यादा एक्सेप्टेंस है।
हमारा next article national startup award 2021 के बारे में है। Union minister of commerce and industry ने अभी हाल ही में सेकंड एडिशन जो इस अवार्ड का था उसे प्रेजेंट किया। इसके जरिए हम ऐसे स्टार्टअप्स को रिकॉग्नाइज करते हैं जिन्होंने आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन दिया है स्टार्टअप इकोसिस्टम में। उन्होंने कुछ इनोवेटिव किया है, नए सॉल्यूशंस निकाले हैं, एम्प्लॉयमेंट को जनरेट किया है, वेल्थ क्रिएशन किया है या फिर एक इंपॉर्टेंट सोशल इंपैक्ट शो किया है अपनी स्टार्टअप के माध्यम से। Department for promotion of industry and internal trade, ministry of commerce and industry के तहत जो काम करती है वो ही इसे ऑर्गेनाइज करते हैं। फर्दर 2021 का जो अवार्ड था इसमें 15 सेक्टर और 49 सब सेक्टर्स में एप्लीकेशंस इनवाइट किए गए थे। सिंपल सी बात है, एक्सेप्शनल स्टार्टअप्स जिन्होंने इनोवेटिव सॉल्यूशंस निकाले हैं उन्हें भी इस बार इंक्लूड किया गया, जो कि जिन्होंने इंडिक लैंग्वेजेस को प्रमोट किया या कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में नेशनल एफर्ट्स में कुछ सहयोग किया। ये एप्लीकेशंस जो थे उन्हें छह बड़े पैरामीटर्स में इवेलुएट किया गया, जैसे कि innovation, scalability, economic impact, social impact, environmental impact, inclusiveness and diversity. Prize 5 lakh cash prize दिया गया जिन्होंने भी अच्छे सॉल्यूशंस दिए। जो इंक्यूबेटर्स और एक्सेलरेटर्स थे उन्हें 15 लाख का प्राइस दिया गया, मतलब वो जो स्टार्टअप्स को ग्रो करने में मदद करते हैं। 46 स्टार्टअप, एक इंक्यूबेटर और एक एक्सेलरेटर को ये अवार्ड दिया गया। नेशनल स्टार्टअप डे 2022 ये 16 जनवरी को मनाया जाता है हर साल। 2016 में इसी दिन स्टार्टअप इंडिया इनिशिएटिव लॉन्च हुआ था 16 जनवरी को। इस बार 6 थीम्स रही नेशनल स्टार्टअप डे की। पहला सस्टेनेबल डेवलपमेंट, दूसरा टेक्नोलॉजी ऑफ फ्यूचर, तीसरा लोकल टू ग्लोबल, चौथा बिल्डिंग चैंपियंस इन मैन्युफैक्चरिंग, पांचवा नजिंग द डीएनए और छठा ग्रोविंग फ्रॉम रूट्स।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल गेरकिन्स के बारे में है, खीरा के बारे में है। इंडिया भी हाल ही में खीरा का दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर बन गया है। अच्छी बात है। 200 मिलियन यूएस डॉलर को क्रॉस कर लिया हमने इसके एक्सपोर्ट में। कई सारे जो इसके, अ, पार्ट हैं लाइक पिकलिंग ककम्बर, जिसे ग्लोबली रेफर किया जाता है घेरकिन्स के नाम पे या फिर कॉर्निकॉन्स के नाम से। लास्ट फाइनेंशियल ईयर में इसका एक्सपोर्ट बहुत ही ज़्यादा रहा। दो प्रकार की कैटेगरी है जिसे एक्सपोर्ट किया जाता है, एक तो जिसे विनेगर या एसिटिक एसिड के माध्यम से प्रिजर्व किया जाता है और दूसरा जो पहले से ही प्रिजर्व करके रखे गए हों, इन दोनों का ही ट्रेड किया जाता है। गैरकिन कल्टीवेशन जो है वो इंडिया में नाइनटीन नाइंटीज़ के दौरान स्टार्ट किया गया कर्नाटका में। बिगिनिंग में वहाँ से इसे एक्सपोर्ट किया जाता था, बाद में तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से भी इसे एक्सपोर्ट किया जाने लगा। दुनिया में जितना घेरकिन्स यूज़ होता है उसका 15% प्रोडक्शन इंडिया में ही किया जाता है। लगभग 20 देशों को इंडिया ये एक्सपोर्ट करता है, जिसमें नॉर्थ अमेरिका, यूरोपियन कंट्रीज, ओश, जो ओशनिक कंट्रीज हैं, USA, France, Germany, Australia, Spain, South Korea, Canada, Japan, Belgium, Russia, China, Sri Lanka, Israel, इन सभी देशों को इंडिया एक्सपोर्ट करता है। इंडिया का जो एक्सपोर्ट पोटेंशियल है वो तो बढ़िया है ही गैरकिन को लेकर। फर्दर ये एक बहुत ही की रोल प्ले करता है रूरल एम्प्लॉयमेंट में। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के माध्यम से घेरकिन्स को उगाया जाता है, जिसमें लगभग 90,000 small and marginal farmers involve होते हैं और खीरे की खेती लगभग 65,000 एकड़ में भारत में की जाती है।
अगली बात आती है पाकिस्तान की पहली सुप्रीम कोर्ट जज आयशा मलिक ने हाल ही में अपनी पद की शपथ ली। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है? हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है, क्या इंडिया में फीमेल जजेस सुप्रीम कोर्ट में है या नहीं? तो ऑब्वियसली भारत में पहले से हैं, लेकिन अभी तक इंडिया की कोई भी महिला चीफ जस्टिस नहीं बनी है। तो जस्टिस बीवी नागरत्न जो है वो पहली फीमेल चीफ जस्टिस बन सकती हैं 2027 में, याद रखिए। इससे पहले अभी वर्तमान में भी चार महिला जजेस भारतीय सुप्रीम कोर्ट में कार्यरत है। और ओवरऑल इंडिया की पहली जो फीमेल जज थी सुप्रीम कोर्ट की वो थी फातिमा बीवी, जो 1989 में ही अपॉइंट हुई थी। अगला आर्टिकल बात करता है मैंगनीज ओर लिमिटेड के बारे में। अब देखिए बहुत ही बेसिक सा टॉपिक है, उतना न्यूज में था कि मिनिस्ट्री ऑफ स्टील जो है वो इसके ऊपर परफॉर्मेंस इनका देख रही है। तो हमारे काम की चीज ये है कि मैं आपसे पूछ सकता हूं कि मिनिस्ट्री ऑफ स्टील के अंतर्गत आते हैं या मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि मैंगनीज ओर इंडिया लिमिटेड जो है, मॉइल जिसे हम कहते हैं, ये असल में एक मिनी रत्न कंपनी है और मैंगनीज ओर के ऑब्वियसली कार्य के लिए इसको निकाला गया था और ये मिनिस्ट्री ऑफ स्टील के अंतर्गत आती है, अभी उसके एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल के अंदर है, जिसने इसकी परफॉर्मेंस को रिव्यू किया, क्योंकि अभी कई इंडियन कंपनीज जो कि वायबल नहीं है उनका प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, तो उस चक्कर में ये न्यूज में था। और ये जो कंपनी है ये नागपुर महाराष्ट्र में बेस्ड है। अभी 11 माइंस पर ये ऑपरेट करती है, जिसमें बालाघाट माइन सबसे बड़ी माइन है इस कंपनी की। बालाघाट से एक चीज याद आई मुझे ज्योग्राफी की, जरा मुझे बताएंगे आप बालाघाट किस चीज के लिए प्रचलित है? बालघाट, पालघाट, बोरघाट, ऐसा कुछ आइडिया है आपको? नहीं आइडिया तो जरा रिवाइज करिए अपनी ज्योग्राफी। जो इंपॉर्टेंट पासेस हैं वो कौन कौन से हैं महाराष्ट्र से लेकर नीचे आपके केरल तक इंपॉर्टेंट पासेस। कवर करता है करप्शन परसेप्शन इंडेक्स को। करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2021 का लॉन्च किया गया, जो कि कौन सी संस्था लॉन्च करती है वो है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि कौन सी बॉडी इस इंडेक्स को लॉन्च करती है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। और इंडिया की रैंक जो इसमें दिखाई गई है वो 180 कंट्रीज में से दिखाई गई है और आउट ऑफ 0 टू 100 का एक स्केल है जिस पे रैंक किया जाता है, जिसमें 0 मतलब सबसे ज़्यादा करप्ट और 100 मतलब टोटली क्लीन। इसमें इंडिया की रैंक इस बार बढ़ के 85 हो गई है, जो पहले अराउंड 86 हुआ करती थी। तो एक रैंक की इंप्रूवमेंट देखी गई है। और इसमें जो most cleanest countries in the world है वो डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड है, जिनका स्कोर 88 है, और इंडिया हमारी 85 पर है, जो एक स्थान की इंप्रूवमेंट जिनमें हुई है। खास बात यह कि जो करप्शन इंडेक्स होता है इसमें कैसे जो ये परसेप्शन की बात कर रहा है ये डिसाइड कैसे होता है, तो ये डिसाइड होता है कि आप पब्लिक सेक्टर में लोगों के एक्सपर्ट से और बिजनेस में जो लोग संलिप्त हैं उनसे पूछते हैं कि भाई आपका क्या परसेप्शन है, तो ये करप्शन के परसेप्शन की बात करता है। तो इसमें भारत की रैंक 85 है इस साल, जो पिछले साल 86 थी। इंपॉर्टेंट ये है कि कौन सी बॉडी इसको पब्लिश करती है और इंडिया की रैंक क्या थी, ठीक है। और ये जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है ये असल में जर्मनी बेस्ड है और जो ग्लोबल करप्शन है उसको कंट्रोल करने के ऊपर काम करती है। इसके अलावा जो इनके दो और इंपॉर्टेंट पब्लिकेशन है करप्शन के ऊपर वो है ग्लोबल करप्शन बैरोमीटर और करप्शन परसेप्शन इंडेक्स। तो ये तो हमने डिस्कस कर ही लिया करप्शन परसेप्शन इंडेक्स, और जब ग्लोबल करप्शन बैरोमीटर पे कोई रिपोर्ट आएगी तो वो भी कवर किया जाएगा। कौन सी बॉडी? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, जो कि जर्मनी बेस्ड है। स्वच्छता स्टार्टअप चैलेंज के बारे में, स्वच्छता स्टार्टअप चैलेंज इस बार असल में ministry of housing and urban affairs और डीपीआईआईटी ने लॉन्च किया है। किसके सहयोग में? फ्रांस की एजेंसी के सहयोग में। और ये कोशिश करेगा कि जो ऐसे लोग हैं या ऐसे स्टार्टअप्स हैं जो क्लीननेस और इनोवेटिव स्टार्टअप बनाएं इस क्षेत्र में, सैनिटेशन क्लीननेस के के क्षेत्र में, उनको सहयोग दिया जाए। इसमें होगा क्या, कोशिश ये की गई है कि स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत अभियान में जो अर्बन कंपोनेंट है उस पर फोकस किया गया है कि कैसे सैनिटेशन को और ज़्यादा इम्प्रूव किया जाए। तो जो स्टार्टअप्स हैं, इनोवेटिव स्टार्टअप्स हैं, जो ऐसे स्टेप्स उठाएं या ऐसे कुछ ट्रांसफॉर्मेशनल चीज़ें कर पाएँ इस क्षेत्र में, उनको सहयोग देने के लिए ये किया गया है। इसमें स्टार्टअप मूवमेंट का इस्तेमाल किया जाएगा to nudge them towards an area जहां पर वो ऐसे कुछ इक्विपमेंट्स या ऐसे कुछ चीज़ें इनोवेट कर पाएँ जिससे कि सैनिटेशन और क्लीननेस की समस्या को सॉल्व किया जा सके। इसमें जो रजिस्टर्ड स्टार्टअप्स हैं इंडिया में वो इसमें पार्ट ले सकते हैं, जो फ्रेंड्स हैं, फ्रेंच हैं जो कि इंडियन स्टार्टअप के साथ कोलैबोरेट कर रहे हैं वो भी इसका हिस्सा बन सकते हैं। इसके चार थीमेटिक एरियाज हैं जहाँ पे चैलेंज है ये। एक social inclusion, zero dump, solid waste management की बात, प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट और transparency through digital transparency through digital enablement. ये चार एरियाज पे फोकस किया गया है। इसमें जो दस टॉप स्टार्टअप्स होंगे उनको पच्चीस हज़ार तक, पच्चीस लाख तक इनाम दिया जाएगा और एक साल तक इनको फ्रेंच टेक के साथ इंक्यूबेशन पीरियड दिया जाएगा सपोर्ट करने के लिए। यानी फ्रेंच जो सेटअप है जिसके अंदर स्टार्टअप्स को डेवलप करने के लिए सुविधाएं दी जाती हैं उनमें भी हिस्सा लेने का मौका दिया जाएगा टॉप टेन स्टार्टअप्स को पच्चीस लाख अवार्ड के अलावा। तो ये बात हो गई स्वच्छता स्टार्टअप चैलेंज। यहाँ आप ऐसे फंस सकते हैं कि अगर आपसे पूछा जाए कि क्या फ्रेंच गवर्नमेंट के साथ भी कोई इसमें कोलेबोरेशन है, तो हाँ है। तो ये बातें हो गई इसके बारे में। इसके अलावा उनको इंसेंटिव दिए जाएंगे जो पचास लाख फॉलो ऑन इन्वेस्टमेंट है विलग्रो द्वारा दिया जाएगा। दस सौ हज़ार यूएस डॉलर का यानी एक लाख यूएस डॉलर्स की क्रेडिट और टेक्नोलॉजी सर्विसेज भी सपोर्ट की जाएंगी अमेजॉन वेब सर्विसेज के द्वारा प्रत्येक विनर को। तो देखिए इसमें अमेजॉन भी है, फ्रेंच पार्टनरशिप भी है और ministry of urban and housing भी इसमें इंपॉर्टेंट पार्ट निभा रही है। तो ये है इंडिया का स्वच्छता स्टार्टअप चैलेंज।
जो कि रिलीजियस श्राइन्स के विजिट के ऊपर जो प्रोटोकॉल होता है उसके बारे में है। बेसिकली ये आर्टिकल है protocol on visits to religious shrines 1974। India ने अभी हाल ही में ये कहा है कि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ बातचीत हो, किस बारे में, ताकि 1974 का ये जो प्रोटोकॉल है जिसके माध्यम से हम एयर ट्रेवल अलाउ करते हैं जो श्राइन्स हैं पिलग्रिम्स की इंडिया में और पाकिस्तान में, उसके बारे में, ताकि दोनों ही कंट्रीज़ के जो पिलग्रिम्स हैं वो एक दूसरे देशों में जाकर विजिट कर सकें।
पिलग्रिम्स का मतलब ऐसे लोगों से होता है जो तीर्थ यात्रा पे जाते हैं किसी भी रिलीजियस प्लेस पे। देखिए, जो protocol on visits to religious shrines 1974 है, ये काइंड ऑफ एग्रीमेंट है, एक बायलैटरल एग्रीमेंट है जिसे इंडिया और पाकिस्तान ने आपस में साइन किया था। इसके माध्यम से इंडियन और पाकिस्तानी नेशनल्स को दोनों ही देशों की कुछ रिलीजियस श्राइन्स पर विजिट करने के लिए अलाउ कर दिया जाता है। एज we know कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच की विजिट्स पर बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस होते हैं सिक्योरिटी पर्पज से। नवंबर 2018 में 15 लोकेशंस ऐसी थी पाकिस्तान की जहां पर इंडियंस विजिट कर सकते थे और भारत में ऐसी 5 लोकेशंस थी जहां पर पाकिस्तानी नेशनल्स विजिट कर सकते थे। जो पिलग्रिम, जो पिलग्रिमेज है या उसकी जो विजिट है वो कंट्री में बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के अलाउ की जाएगी। जो भी रिलीजियस या सेक्ट के लोग उस श्राइन पे आना चाहते हैं उनके संबंध में बात की जा रही है। जो श्राइन्स की लिस्ट है उसे फाइनलाइज किया जाता है आपस में एक कॉरेस्पॉन्डेंस के माध्यम से, कम्युनिकेशन या पत्राचार के माध्यम से। जो लिस्ट होती है उसे समय-समय पे बदला भी जाता है म्यूचुअल एग्रीमेंट के माध्यम से। साल में 20 पार्टीज को अलाउ किया जाता है कि वो विजिट कर सकते हैं। समय-समय पर इस लिस्ट को भी बढ़ाया या घटाया जा सकता है। जो एफर्ट है उनको लगातार किया जा रहा है ताकि रिलीजियस प्लेसेस को इस तरीके से तैयार किया जाए कि वो प्रॉपरली मेंटेन रहें और उनकी जो पवित्रता है यानी कि सेंक्टिटी है वो बनी रहे। जो विजिटर्स हैं उन्हें विजिटर कैटेगरी वीज़ा दिया जाता है ताकि वो आसानी से विजिट कर सकें। भारत में वो कौन सी लोकेशंस हैं जहां पर पाकिस्तानी नेशनल्स विजिट कर सकते हैं? पहला है अजमेर शरीफ दरगाह। ये सूफी सेंट मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है जो कि अजमेर में है, राजस्थान में। दूसरी है निजामुद्दीन दरगाह, निजामुद्दीन औलिया को डेडिकेटेड है दिल्ली में। अमीर खुसरो, ये सूफी म्यूजिशियन अमीर खुसरो जी रहे दिल्ली में। यहाँ पर ये लोकेशन, अ, है सिचुएटेड जहाँ पर विजिट किया जा सकता है पाकिस्तानी नेशनल्स के द्वारा। सरहिंद शरीफ पंजाब इंडिया और कल्याण शरीफ जो कि हरिद्वार में है। तो ये जो लोकेशंस हैं यहाँ पर पाकिस्तानी नेशनल्स विजिट कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल नियोकोव के बारे में है। नियोकोव, चाइना के साइंटिस्ट ने एक बार फिर से दुनिया को वार्न किया है कि कोरोना वायरस का एक नया स्ट्रेन पांव पसारने वाला है जिसका नाम होगा नियोकोव। ये मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम यानी कि मर्स कोरोना वायरस से रिलेटेड होगा। देखिए, जो कोरोना वायरस की फैमिली है उसे आप दो तरीके से एसोसिएट कर सकते हैं, एक तो मर्स और दूसरा सार्स। सार्स मतलब सीवियर एक्यूट, ये देखिए जो सार्स है that is severe acute respiratory syndrome, और दूसरा है मर्स यानी कि मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। तो ये जो नियोकोव है वो मर्स से रिलेटेड होगा। कोरोना वायरस की बेसिकली फैमिली है, इनका अपना बहुत बड़ा परिवार है और उसी परिवार में से लोग निकल निकल के तबाही मचाते रहते हैं। जो नियोकोव है बेसिकली ये बैट कोरोना वायरस है, मतलब चमगादड़ से फैलने वाला एक कोरोना वायरस है जिसे फॉर द फर्स्ट टाइम 2011 में आइडेंटिफाई किया गया था। इसे नाम नियोकोव दे रहे हैं, ये इसलिए नहीं है बिकॉज ये नया है, दैट्स वाई नियो। बेसिकली होता क्या था कि एक बैट है जिसका नाम हुआ करता था न्यूरोमीसिया। जो न्यूरोमीसिया बैट की स्पीसीज है उसमें फॉर द फर्स्ट टाइम इस नियोकोव को आइडेंटिफाई किया गया था and that was the reason कि इसे नियोकोव नाम दे दिया गया। कॉमनली इसे एलियोबैट भी कहा जाता है।
नियोकोव 85% सिमिलरिटी रखता है मर्स कोव के साथ। देखिए है तो वैसे एक उसी फैमिली का, थोड़े बहुत डिफरेंसेस आएंगे, लेकिन जैसे कि हम कह रहे हैं ये रिलेटेड है मर्स कोव से, उससे जुड़ा हुआ है। जीनोम सीक्वेंसिंग इसकी मर्स कोव जैसी ही होती है, that's why इसे कहा जाता है कि ये मर्स कोव के काफी नजदीक है। जो नियोकोव है इसके पास ज्यादा मोर्टेलिटी रेट होती है मर्स कोव की तुलना में, मतलब उससे जुड़ा हुआ जरूर है लेकिन उससे ज्यादा ताकतवर है, ज्यादा काबिल है, लोगों को ज्यादा मार सकता है और इससे होने पर 3 में से एक व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। हाई ट्रांसमिशन रेट भी है, मतलब SARS CoV two corona virus जो काफी तबाही अभी हाल फिलहाल में मचाता रहा है, ये उससे भी ज्यादा तेजी से ट्रांसमिट होता है, मतलब कि एक खतरनाक वेरिएंट हमारे सामने आने की संभावना है। देखिए इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते रहते हैं। एस टू एक टर्म किस कॉन्टेक्स्ट में न्यूज में रहा, ऐसा प्रश्न पूछा गया था। ऑप्शंस में हमें बताया गया था genes introduced in genetically modified plants, दूसरा था इंडिया अपना ओन खुद का सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम ऑप्ट कर रहा है, ये उसका नाम है, उससे संबंधित है। ये रेडियो कॉलर्स हैं वाइल्ड लाइफ ट्रैकिंग के लिए या फिर वायरल डिसीज के स्प्रेड से रिलेटेड है। इसका जवाब मैं सोच तो रहा हूं बता दूं, बट मेरा मन नहीं कर रहा, तो आप इसका जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ये 2021 के Previous year क्वेश्चन पेपर का हिस्सा है। नेक्स्ट आर्टिकल ओरल कैंसर के बारे में है। आईआईटी खड़गपुर के साइंटिस्ट ने अभी हाल ही में एक पोर्टेबल, यूजर फ्रेंडली और नॉन इन्वेजिव डिवाइस तैयार की है, जिसके माध्यम से हम ओरल कैंसर को डिटेक्ट कर सकें। क्या है ओरल कैंसर? ओरल कैंसर को आप ओम बात बोल बोलचाल की भाषा में माउथ कैंसर या फिर मुंह में होने वाला कैंसर भी कहते हैं। इसमें लिप्स, माउथ या अपर थ्रोट में कैंसर देखा जाता है। ओरल कैंसर मॉर्बिडिटी मॉर्बिडिटी यानी कि बीमारी और मोर्टेलिटी यानी कि मौत के मामले में बहुत ही ज़्यादा मेजर कॉज बना हुआ है ऐसे सेगमेंट में जो सोशली चैलेंज्ड हैं या फिर अंडर सर्व्ड हैं। 80% चांसेस होते हैं कि एक व्यक्ति जिसको ओरल कैंसर हुआ है वो 5 सालों में अपनी जान गंवा देगा, और वो भी तब जब उसे शुरुआती स्टेज में डायग्नोज कर लिया जाए। अगर डायग्नोस्टिक और लेट हुआ तो 65% चांसेस होते हैं कि उसकी मौत हो जाएगी। सच्चाई तो ये है कि जो ओरल कैंसर होता है वो अपने जो एडवांस स्टेज होता है तभी डायग्नोज किया जा सकता है। जब तक पता चलता है कि कैंसर हो चुका है तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। इन that case patient की जान बचा पाना बहुत मुश्किल होता है। ओरल कैंसर को डिटेक्ट कर पाना काफी मुश्किल हो जाता है उसके अर्ली स्टेज में, इसीलिए low cost hand held image imaging device तैयार की गई है। ये ब्लड फ्लो रेट को जो टिश्यूज में है उन्हें डिटेक्ट करते हैं थर्मल इमेजिंग और एनालिटिक्स के माध्यम से, और पता करने की कोशिश करते हैं कि कहीं ओरल कैंसर तो नहीं है।
ऑपरेशन देवी शक्ति, यहां पे ये इंडिया का ऑपरेशन है जहां पे अफगानिस्तान से हम कुछ लोगों को वापस लेके आ रहे हैं। ये मतलब एक तरह का आपके रेस्क्यू ऑपरेशन है, क्योंकि रिसेंटली आपने देखा होगा तालिबान ने ओवरटेक कर लिया था आपके अफगानिस्तान को, तो इस वजह से यहां पर लोगों की जान बचाने के लिए इस ऑपरेशन को लॉन्च किया गया था। तो इस आर्टिकल में इतना ही, धन्यवाद।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.